बालों को चड़ों से मजबूत बनाना है रसी की तरहां तो करें ये काम कुछ लोग महंगे उपचार और प्रोडक्त इस्तमाल करते हैं जिन से उनके बाल मजबूत होने के साथ बाल बहुत ही जादा पतले और कमजोर हो जाते हैं वीडियो के आखिर में मैं आपको बताने वाली हूँ सही प्रोडक्त को सही से कैसे यूज करें तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि बाल आपकी खुबसूरती के लिए बहुत ही बेश्कीमती है टिप नमबर वन आवला पाउडर आवला पाउडर में बहुत ही जादा फायदिमन गुर्ण होते हैं इसमें विटमिंग C और एंटी ऑक्सिडेंट होता है जो बालों को मजबूत बनाने के साथ सुन्दर और शाइनिंग भी बनाता है आवला पाउडर को पानी में मिला कर पेच बना सकते हैं और आप इसे अपने बालों में 30 मिनिट तक लगा कर छोड़ सकते हैं फिर शैंपू से धोले इप नमबर दूसरी सरसो का तेल सरसो का तेल बहुत ही पुराने टाइम से चलता आ रहा है जो हमारे बालों को मजबूत सरसो के तेल में विटमिन E और एंटी ऑक्सिडेंट होती है जो बालों को मजबूत बनाने के साथ साथ घरा भी बनाता है आप सरसो का तेल अपने बालों में लगा कर 30 मिनिट तक छोड़ सकते हैं और फिर शैंपू से धोले फ्रेंड आगे आपको और भी अच्छे अच्छ यानिकी अधिक मात्रा में होना चाहिए प्रोटीन बालों के बहुत ही फाइदेमंद होता है प्रोटीन लेने के साथ आप इन चीजों का ज्यान रखें आप अंडे डाल नट और बींज जैसे आधी चीजों का सेवन करें टिप नमबर सौथा अवाइड हीट स्टेटनिंग इस तरह ना करें अगर आपको जरूरत से ज़ादा करना ही पढ़ रहा है तो हीट प्रोटीक्टेट इंड लगा कर ही अपने बालों को स्ट्रेटन या फिर ढ्राय करें इस वीडियो को लाइक शेर अरसराइक करना ना भूले इस आप हमें अच्छे अच्छे वीडियो बना में मदद कर सकते हैं अब मैं आपको जानकारी बताने जा रही हूं जो वीडियो के स्टार्ट करने से पहले कहा था अच्छे प्रोडक्त को अच्छे से यूज करना आना चाहिए नहीं तो यह आपके बालों को खराब कर सकते हैं टिप नंबर पहला आप अपने बालों के कुछ असरदार टीप जिन से आप안विकरें जाएं प्रीयरीन्ट शैंपून या प्रोडक्त ही यूज करें इन प्रोड़क्त को हफते में 12 या 3 बार री योज कर और यंदी प्रोडक्त को हफतेust 2-3 बार से ज्यादे इस्तमाल ना करें इसे बालों का नैच्रर आउयल का ब ये थे कुछ असरदार टिप जिन से आप अपने बालों को मजबूत बना सकते हैं बालों का जड़ना आजकर एक आम समस्या बन गई हैं और इससे बहुत से लोग परिशान हैं लेकिन चिंता ना करें क्योंकि हम आपके लिए कुछ असान और प्रभावित उपाएं लेकर आये जानने के लिए वीडियो को अभी देखें और शेयर करें